Hello everyone, welcome to Yash ki craftshala. कैसे हैं आप सब लोग? आ, चलो आज हम लोग बनाते हैं ये वाला कर्टन जो रेड रोज़ वाला है वो। और इससे पहले मैंने पॉम पॉम वाला कर्टन बनाया है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ जाकर देखिए। आज हम लोग ये रेड रोज़ वाला बनाएंगे। इसको हम तीन पार्ट में बनाएंगे। पहले हम टैसल बनाएंगे, उसके बाद रेड रोज़ बनाएंगे, उसके बाद हम उसके हैंग करने वाला ऊपर वाला डोरी बनाएंगे। तो आगे देखते हैं वीडियो में। Let's start. Tassel बनाने के लिए मैंने ये वाइट कलर का ऊन लिया है। इसको उंगलियों की सहायता से पांच बार लपेट लिया है, ऊपर वाला पोर्शन को टाई कर लिया है। ये हमारा बहुत सारा बनकर रेडी है। अब हमको बनाना है रेड रोज़। इसके लिए ऊन के फोर फोर धागे ऐसे लिए हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात इस रोज़ को बनाने में ये है कि आप जो धागे ले रहे हैं उसको बहुत ढीला ढीला, जैसे मैंने किया है इस वीडियो में, वैसे ही बहुत ढीला ही आपको चोटी बनाना है। अगर आप टाइट चोटी बनाएंगे तो आपका रोज़ वैसे ही सुंदर नहीं बन पाएगा जैसे मेरा वाला बना है। देखिए मैंने कैसा वाला बनाया है, चारों ऊन का जो स्ट्रैंड है वो अलग-अलग दिख रहा है। इसके लास्ट एंड को हमें टाइटली बांध देना है, ऊपर वाले इनको भी बांध देना है। अब इसको राउंड एंड राउंड कुछ इस तरीके से हमें लपेटना है। अंदर वाला साइड नीचे वाला साइड अंदर साइड जाएगा और कुछ इस तरीके से लपेटते हुए, मतलब हल्के हाथों से हमें लपेटना है कुछ इस तरीके से। अब वापस से बनते हैं हम लोग दर्जी और इसको सिलते हैं <laughs> सुई धागा से कुछ इस तरीके से। आ, आपको जितना टाइट सिलना है आप सिल सकते हैं। अभी कुछ खाली खाली लग रहा है तो बनाते हैं हम पत्ती। इसके लिए मैंने 18 टाइम्स ग्रीन कलर का जो ऊन है उसको राउंड एंड राउंड अपने उंगलियों से घुमाया है। इसके बीच वाले पोर्शन को टाइटली बांध दिया है, किनारों को कट कर दिया है और जो एक्स्ट्रा ऊन है उसको भी मैंने कट कर लिया है कुछ इस तरीके से। अब इसको सेट करके देखा जाए कि आखिर ये रेड रोज़ के ऊपर लग कैसे रहा है। मुझे तो अच्छा लग रहा है, आपको कैसा लग रहा है बताइएगा। अब इसको फिर से वापस से सुई धागे की सहायता से सिल देते हैं।
वाह मम्मा, इतने सारे रेड रोज क्या करने वाले हैं? इसका बुके बनाने वाले हैं क्या?
बेटा इसका हम लोग पर्दा बनाने वाले हैं। पिछले बार जो हम लोग पॉम पॉम वाले बनाए थे ना, वैसी वाला इस बार हमने रेड रोज़ वाला बनाने वाले हैं। बुके हम नेक्स्ट टाइम बना लेंगे।
ओके मम्मा, लेकिन ये तो बताओ हमें इतने ऐसे वाले कितने बनाने हैं?
टोटल फिफ्टीन बनाएंगे बेटा।
मम्मा ये क्या कर रहे हो? ऊन का चोटी बना रहे हो? मेरा भी ऐसे बनाना नेक्स्ट टाइम में।
लेकिन आपके बाल तो छोटे हैं, कैसे चोटी बनाएंगे? चलो इन सब बातों को छोड़ो, अपन आगे वीडियो कंटिन्यू करते हैं। तो ऐसे मैंने चोटी बनाया है, ये ऊपर वाला जो बेस है उसके लिए इसमें हमारा जो लटकन है, ये लड़ियाँ, उसको हमको लटकाना है। तो थोड़े थोड़े डिस्टेंस में मैं ऐसे सुई धागे की सहायता से मैं इसको सिलते जाऊंगी। इसमें हमने टोटल फिफ्टीन लड़ियाँ बनाई हैं मैंने, जिसमें से थर्टी हमने रेड रोज़ यूज़ किए हैं। नीचे में एक एक रोज़ यूज़ किया है और मिड में एक एक यूज़ किया है। लेकिन इसमें ध्यान ये रखना है कि मैंने सभी जो मिड वाला रोज़ है उसको इक्वल डिस्टेंस में नहीं रखा है। कुछ में बीच में है, कुछ में नीचे में है, कुछ में ऊपर में है, तो ऐसा मैंने किया है। और इसी तरीके से मैं सभी को सुई धागा सहायता से ऐसे सिल लूँगी। डिस्टेंस आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, आप चाहे तो पास पास रख सकते हैं, आप चाहे तो दूर दूर रख सकते हैं। मुझे पर्सनली पास पास ज़्यादा पसंद है। टेंशन, ये हमारा रेड रोज़ वाला पर्दा बनके रेडी है। आपको कैसा लग रहा है बताइए।
वाह मम्मा, ये तो बहुत सुंदर लग रहा है। इसमें मैं अंदर साइड जाऊं? प्लीज ना मम्मा, अंदर साइड जाकर देखता हूँ कैसा लग रहा है ये, प्लीज।
ओके बेबी, ठीक है, अंदर जाओ। आपके यहाँ अगर बच्चे हैं तो वो ऐसा जिद करते हैं कि नहीं, मुझे ज़रूर बताइएगा। हमारे यहाँ तो बच्चे बहुत जिद करते हैं, ऐसा वाला बनाओ तो उनको अंदर बाहर ही होना है कि पर्दा को खोलकर फिर अंदर जाना है, फिर बाहर निकलना है, फिर अंदर जाना है, फिर बाहर निकलना है। और अगर आपने मेरा वीडियो लाइक नहीं किया होगा तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, बगल में बेल का जो घंटी है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। Thank you so much for watching this video.